हेलो फ्रेंड्स यह देखिए मैंने कुछ पौधों की आज मैं गया था नरसरी तो लेने तो गया था हमें एक दो पौधा पर वहां देख जाने के बाद और सारे पौधों को देखने के बाद लालच बस ले आये हम धेर सारा तो मैं आपको पूरी सौपिंग हौल और कौन सा पौधा कितने का मुझे पड़ा है विद रेट सारी बात करेंगे और पौधे को फिर लगाना कैसे है किस साइज के ग्रो बैग में अगमले में हम इसे लगा सकते हैं इसके बारे हम भी बात करेंगे और कुछ इसके लावा हम कंपोस्ट और यह सब भी ले आए है तो वीडियो में आखरी तक बने रहेगा सभी चीजों के बारे में बात करेंगे और दोस्तों अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और वेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आगे आनली वीडियो के नोटिविके आता है इसमें आपको कलर वाराइटी काफी ज़्यादा मिल जाती है मैं फिलाल चार कलर ले आया हूँ और एक देखिए यह बड़ा पौधा है इसका जीनिया का ही यह मेरा पांचवा पौधा है तो मैं इसे भी ले आया देखने में मुझे कलर अच्छा लग रहा था यह कर होता तो all time समझ लीजे इसको सर्दियों में भी खिलता है पर गर्मियों में इसका look और इसका color ज्यादा निखर के आता है अच्छी flooring इसमें होती है और अभी temperature हमारे यह 40 प्लस हो गया है तो इसमें और flooring अच्छी इसमें आएगी तो यह कुछ चार पौध हमने जीनिया के care कैसे करे फुल डिटेल वीडियो है अगर आप देखना चाहते हैं तो महाँ जाके देख सकते हैं एक एक पौधे में हजारों फूल लगे हुए हैं उसमें तो यह कुछ color मुझे पसंद आ गया तो मैंने इसे और ले लिया चुकि सदावार भी permanent पौध है ऐसा नहीं है कि ए इनने भी मैंने ले लिया है इनके फूल इतने जादा अच्छे होते हैं कि यह garden का लुक काफी अच्छे से बढ़ा देता है और फिर दोस्तों यह जो मैं बता रहा हूँ यह सारे पौधे इन्हें आप आठ से दस इंच के गमले में आराम से लगा सकते हैं चाहें जिनिया हो हो जाएंगे पौधे तो यह पूरे फूलों से भर जाएंगे और यह आपने गार्डन की खूबसूरती को और बढ़ा देंगे चार चाहर लगा देंगे तो यह भी 25 पचीस रुपए के एक पौधे मुझे सारे पड़े हैं आप अपने आगे लोकल नर्सरी में जाके पता क है हो sufficient होता है बस इन्हें full sunlight में रखिए इन्हें watering करते रहें अच्छे से watering देते रहेंगे तो यह सारे पौधे पूरी गर्मी आपके garden में अच्छे से flooring देते रहेंगे और आपके garden में काफी जादा खूबसूरती add करते रहेंगे फिर दोस्तों उसके बाद मैं आगे बरत और ये फुल पिंक में है और ये धर कुछ परपल कलर का है तो इन में धेर सारे फूल निकल रहे हैं तो मुझे ये बिल्कुल प्योर वाइट कलर एक पसंद आ गया तो मैंने इसे भी ले लिया है ये चुकि कटिंग से ग्रूप की गई है तो मुझे चालिस रुपए में एक पूद आप मिल गया है तो मैंने ले लिया मुझे अच्छा लग रहा था तो इसे भी इसे आप 12 इंच के गंबले में लगाए तो इसमें अच्छी ग्रूथ दिखेगी आपको और फुल सनलाइट में रखे हाड़ी प्लांट है आप इसे वाटरिंग दिन में एक बार कर दे इसके लिए सफेसियंट होता है फिर दूस्तों अब इससे आगे बढ़ता हूं में तो ये देखिए ये गुडल का पौधा है वस वाराइटी डौर्फ वाराइटी का है डौर्फ वाराइटी में क्या होता है पौधे आपके ज़्यादा बड़े होते नहीं है करीब एक से देखिए आप कलियां ले रखी है पर आपको ऐसा पौधा नहीं लेना है अगर नीचे से पौधा मजबूत है तो कलियां ओपर बाद में भी आ जाएंगी तो इस परकार देखिए मैंने दो पौधे लिया है ये एक यलो में है और ये वाइटेस है इसमें एक फूल लगा थ और ये भी पूरी गर्मी flooring करते रहेंगे हमारे garden में इसे भी लगाने के लिए हमें चेहें कम से कम 12 इंच का pot 12 इंच के pot में या उसे बड़े pot में लगाते हैं तो इसमें काफी अच्छी flooring देखने को मिलती है फिरब दोस्थों उससे आगे बढ़ू में तो यह मधुमालती का पौधा है मेरे पास अभी तक थानी तो मैंने ले लिया है जो फ्लावर से काफी खुबसूरत दिखते हैं बहुत अच्छी फ्लावरिंग आती है इसमें और पूरा पौधा फूलों से भरा रहता है तो इसे भी आप ले सकते हैं यह मुझे असी रु तो जब यह खिलेंगे तो बहुत ही खुबसूरत देखने में लगेगा यह तो उसके बाद दोस्तों बेगम बाहर का अल्रीडी मेरे पास एक पौधा था पर इसकी खुबसूरती इतनी जादा अच्छी है और कलर भी इसका इतना निखर गयाता है तो मुझे एक प्लांट म मैं आउर ले आया इसका इसके लिए भी कम से कम 12 इंच का पौध रखे और आप वैटरिंग करते रहें इसमें बेगम बाहर की केर कैसे करें इसकी डिटेल वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है आप वहाँ जाकर देख सकते हैं सबस्क निखर बहें इसके लिए 12 इंच का flower plants है जिने आप next season के लिए भी आराम से रख सकते हैं ये पौधे खराब नहीं होंगे फिर दोस्तों जो next pod है हमारा flooring plant ये देखे फूल कितने अच्छे इसमें देखने में लग रहे हैं और krasindra इस पौधे का नाम है इसे fire cracker भी बोलते हैं ये धेर सारे फूल गुच्छों में खिलके आते हैं तो एक ही गुच्छा है देखे इसमें और इसी में नीचे से कई सारे flowers निकलके आ रहे हैं मैं दिखा हूँ आपको देखे दिखने में कितना सुंदर है और color भी कितना प्यारा लग रहा है तो ये भी आप अगर आपने garden में लगाते हैं तो पूरी गर्मिया इससे आपको floor मिलेंगे और garden की खुबसूरती को और ज़्यादा बढ़ा देता है साथ ही साथ जो कीट पतंगे होते हैं उन्हें आकरसित करता है और वो आके आपकी garden में pollination को बढ़ा देते हैं तो इस लिहाद से भी ये पौधा बहुत खुबसूरत है या फिर जो भी flooring plants है इस लिहाद से भी काफी garden के लिए उपयोगी होते हैं इसे भी आप कम से कम 10 से 12 इंच की गमले में लगाईए और धेर सारी flooring पूरी गर्मिया लेते रहिए तो दोस्तों ये कुछ flower plants थे जिन्हें के हम ले आए हैं nursery visit में और इन्हें transplant कैसे करना है इसके लिए soil mix कैसे बनानी है सारी चीजे हम आगले वीडियो में बताएंगे क्योंकि इस वीडियो में अगर हम सारी चीजे बताने लगए तो वीडियो काफी लंबी हो जाएगी तो next वीडियो में हम इसे transplant करेंगे soil mix कैसे बना है इसके लिए गर्मियों के मौसम में और किस size के grow bag में लगाना है ये तो हमने आपको बता ही दिया है तो कैसे इसे transplant करना है क्या सावधानिया बरतनी है अभी तक क्या होता था दोस्तों मैं local market में ही एक जगह थी जहां से मैं ले के आता था तो मुझे उसमें काफी पसंद नहीं आ रहा था वो उतनी अच्छी growth भी नहीं उस compost से मिल रही थी तो मैं गया था shopping करने अचानक से मुझे नजर एक agriculture shop पर पढ़ गई जहां से मुझे ये compost मिली है और इसका texture भी काफी अच्छा है और ये काफी अच्छे से decomposed भी हो चुकी है तो ये मुझे आच्चुकी काफी सस्ता भी पढ़ गया ये आप देखिए 25 किलो की बोरी है 1500 रुपे में पढ़ गया मझे तो अगर आप भी कहीं gardening कर रहे हैं तो ये चीज़े देखिए ध्यान में रखिए और इन्हें देख लीज़े आसपास जो एगरी culture store है वहाँ पता कर लीज़े फिर लीज़े क्योंकि इसमें हम काफी ज़्यादा ठगे जाते हैं terrace gardening करते हैं तो कई जगें पर ऐसा होता है कि मिट्टी और compost को मिला के गोबर खाद मिला के भी बेज़ देते हैं सब तो इस चीज़ को देखिए आवेर रही है इसके अलाओं दोस्तों ये है नीम की खली ये भी मुझे काफी सस्ती पड़ गई है ये दोस्तों नीम की खली अभी तक मैं ऑनलाइन मंगाता था तो तो डेड़ सो रुपए के आसपास किलो मिलती थी अभी मैं ये पचास रुपए किलो लेके आया हूँ और ये देखिए कितनी अच्छी इसमें से खुसबू भी काफी अच्छी नीम की आ रही है तो ये भी मुझे काफी सस्ता पड़ गया है मैं 5 किलो ये भी ले आया हूँ और इन्हें मैं कंपोस्ट बना के ये एक बार की कंपोस्टिंग के लिए मेरे सारे कंपोस्ट हैं इन्हें कंपोस्ट करना है आपने सारे पौदो में compost देना है तो इस सारी चीजे मिला के मैं दूँगा तो इसकी भी वीडियो में आप लोगों के साथ साजा करूँगा कि compost में क्या-क्या मिला के हमें देना चाहिए कैसे देना चाहिए कितनी मात्रा में कौन सी कौन सी चीज मिलानी चाहिए तो अगली वीडियो इसकी भी बनाऊ के लोकल मार्केट में कहीं अगरिकल्चर स्टोर में मिल जाए तो आप वहां से लीजिए काफी ज्यादा आपको फाइदा होगा उससे और क्वाल्टी भी इनकी काफी अच्छी होती है बाकी जगहों से लेने के आप एच्छा तो इस परकार दोस्तों मैंने कुछ यह कंपोस् में जरूर बताईएगा और मैं किसी चीज में अगर कोई चीज मुझे महंगी पढ़ी हो तो वह भी बताईएगा कि आप कहां क्या इससे महंगी है या इससे सस्ती है जो भी हो सुझाओ हो कोई सवाल हो कमेंट बाक्स में जरूर लिखें दोस्तों बहुत-बहुत धन्यवा झाल झाल